हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए आज के जो है दोस्तों तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, CGDA की तरफ से जो है एक बड़ा फैसला जारी किया गया है सभी पेंशनर्स के लिए और ये बहुत अहम फैसला है और सभी पीडीएस को जो है ये Circular जारी कर दिया गया है। जो भी पेंशनर्स को दिक्कत आ रही है उसको लेकर काफ़ी टाइम बाद दोस्तों CGDA का जो है पेंशन भोगियों के लिए एक बड़ा फैसला है। हम बात करेंगे दोस्तों, सेना में बहुत सारे जो है बदलाव हो रहे हैं और इसका इफेक्ट सीधे सीधे दोस्तों सैनिकों को पड़ रहा है। कुछ अच्छे बदलाव हैं और कुछ जो है बहुत स्ट्रिक्ट हैं, जिसकी वजह से दोस्तों जो है सैनिकों को जो है और ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस का सामना करना पड़ सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे पूर्व सैनिकों के लिए ना सिर्फ सरकार की तरफ से वेलफेयर प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, अब कुछ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस ने भी जो है पूर्व सैनिकों के लिए, पूर्व सैनिकों के डिपेंडेंट्स के लिए, पूर्व सैनिकों के लिए जो है और पेंशन भोगियों के लिए अलग-अलग जो है कार्यक्रम चलाने शुरू कर दिए हैं। और दोस्तों मेन, मेन जो मोटिव है, चाहे वो सरकार का हो गया, चाहे जितने भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जो कहीं ना कहीं सैनिकों को सपोर्ट कर रहे हैं, उनका मेन मकसद है कि सैनिकों का वेलफेयर हो और ख़ासकर पूर्व सैनिकों का। इसमें मॉनेटरी हेल्प भी हो रही है, फाइनेंशियल हेल्प भी हो रही है। तो बात करेंगे दोस्तों क्या ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से जो है पूर्व सैनिकों की हेल्प कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों CGDA का जो Circular है सभी पेंशन भोगियों के लिए, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो पेंशन भोगी हैं उनके अकाउंट में क्या ट्रांजैक्शन हो रहा है और जो ट्रांजैक्शन हुआ उसका क्या मतलब था, कोई ट्रांजैक्शन हुआ कि नहीं हुआ और उसकी डिटेल्स क्या है, ये दोस्तों अभी बड़ा प्रॉब्लम रह गया है। अगर कोई एरियर मिला है और उनके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है तो जब पासबुक में एंट्री की जाती है तो एक नंबर आता है, लेकिन ये क्लियरिटी नहीं होती कि क्या था, कोई बचा हुआ एरियर है या पेंशन में रिवीजन है या डीआर में बढ़ोतरी है, तो वो एक क्वेश्चन मार्क रह गया था। ऑल्दो बैंक की तरफ से ऐसी कोई गलतियाँ नहीं होती, लेकिन अगर किसी केस में किसी पेंशनर को जो है कोई अमाउंट मिलनी थी वो उससे कम है या ज़्यादा है, तो उसको कैसे पता किया जाएगा? उसको पता करने का एक ही मीडियम है, वो है आपकी पेंशन स्लिप, जो कि sparsh में हर टाइम आपका जो है जैसी आपकी जो पे आने वाली होती है उसके बहुत पहले आपको पेंशन स्लिप जारी की जाती है कि आप देखो कि ये आपको मिलने वाला है।
इससे क्या होता है दोस्तों कि अगर पेंशनर्स की तरफ, पेंशन की तरफ से पे जो पेंशन डिस्बर्सिंग अथॉरिटी उनकी तरफ से कोई गलती है तो एटलीस्ट आप उसको वेरीफाई तो कर सकते हैं। आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि आप चेक करेंगे कि ये जो पेंशन आई है वो ठीक नहीं आई है, या आप उसके ऊपर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पेंशन स्लिप ही नहीं है तो आपको यही नहीं पता कि इतनी पेंशन आई तो क्यों आई, और ये बढ़ के आई तो क्यों आई, और इस बार कटा तो क्यों कटा। उसमें आपको एटलीस्ट वो बकेट होता है, उस बकेट में आपको पता चल जाता है। तो दोस्तों एक बड़ा फैसला है और ये सभी जो है अर्धसैनिक बल हो गए, सैनिक हो गए, और उनको जो है इसका बेनिफिट मिलेगा। इससे एटलीस्ट जब भी कोई भी उनके पास अकाउंट में कोई एरियर का क्रेडिट होता है या महीने का जो भी होता है, एक पेंशन स्लिप जो जारी होगी, उसमें पूरा पता चलेगा कि ये जो क्रेडिट हुआ है वो किस जो है कैटेगरी में हुआ है। तो दोस्तों ये है CGDA का इम्पोर्टेंट अपडेट। बात करते हैं हम लोग दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि जो पूर्व सैनिक हैं उनको सिर्फ और सिर्फ जो उनके वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं, जहाँ पे आपको पता है कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलता है, मैरिज ग्रांट अलाउंस मिलता है, तो दोस्तों ये सरकारी प्रोसेस है जिसमें कि पूर्व सैनिकों को इसका बेनिफिट मिलता है। अब दोस्तों ये जो है जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है वो भी कहीं ना कहीं जो है पूर्व सैनिकों की हेल्प करते हैं और उनके लिए कई सारे जो है प्रोग्राम चलाते हैं। उसमें दोस्तों एक है एजुकेशन से रिलेटेड, अभी जो है जेपी यूनिवर्सिटी का एक नया प्रोग्राम निकला है, जहाँ पे ये यूनिवर्सिटी जो है सैनिकों, पूर्व सैनिकों के बच्चों के लिए जो है स्पेशल डिस्काउंट दे रहे हैं। इवन दोस्तों जो एमएनएस के जो डिपेंडेंट हैं उनको भी डिस्काउंट मिल रहा है, और <clears throat> ये डिस्काउंट भी दोस्तों लाखों में है, जहाँ पे नब्बे हज़ार तक सीधे सीधे जो है अगर आप इस यूनिवर्सिटी से बीटेक करवाते हैं, जो जनरल में है वो तो अपना दो लाख समथिंग दे ही रहे हैं, लेकिन जो पूर्व सैनिक हैं उनके जो डिपेंडेंट्स हैं उनके लिए जो सो नब्बे हज़ार रुपये तक का फ़ायदा है अगर वो इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं। तो यूनिवर्सिटी भी कोई छोटी मोटी यूनिवर्सिटी नहीं है, बड़ी यूनिवर्सिटी है। तो उस केस में अगर आप बीटेक करते हैं यहाँ से तो ये स्पेसिफिकली जो वार्ड्स ऑफ exservicemen के लिए है और जो सैनिक है उनके बच्चों के लिए है, और साथ ही साथ दोस्तों जो एमएनएस है उनके लिए भी किया जा रहा है। तो दोस्तों इसका बेनिफिट उठा सकते हैं अभी। और ये एचपी में जो यूनिवर्सिटी खुली हुई है उसके बारे में बात कर रहे हैं। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की, जहां पे दोस्तों अब पूर्व सैनिकों के लिए ECHS ने जो है बहुत सारे नियमों में सुधार कर दिया है। अब आपको अगर रेफ़र कर दिया जाता है तो अब आप किसी स्पेशल पॉलीक्लिनिक के लिए रेफ़र नहीं किया जाता है। अगर आपको रेफ़र हो गया तो आप कहीं से भी जाके जो भी इम्पैनल्ड हॉस्पिटल है ECHS के, वहाँ से आप अपने आप को जो है वहाँ से आप अपना इलाज करा सकते हैं। और पहले था कि अगर वहाँ पे भीड़ है, वहाँ पे डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, तो अब आपके ऑप्शंस बढ़ गए हैं। अब आपको लिमिटेड नहीं है कि आपको जो है सिर्फ जो है किसी पर्टिकुलर इम्पैनल हॉस्पिटल जाना है और वहाँ से आप जो है ठीक करा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको क्लेम करना है मेडिसिन का तो वो भी अगर अवेलेबल नहीं है तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं और उसके बाद से जो है आप उसके पैसे जो रिइंबर्समेंट कर सकते हैं। उसमें भी दोस्तों आपको पच्चीस हज़ार रुपये तक की लिमिट है। एक महीने के अंदर अगर आपको कोई ऐसी मेडिसिन ले रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा महंगी है तो आप सिर्फ़ और सिर्फ जो है पच्चीस हज़ार रुपये तक क्लेम कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सारे ऑप्शंस खोल दिए गए हैं जहाँ पे आप सिर्फ़ और सिर्फ उस पॉलीक्लिनिक में के लिए डिपेंडेंट नहीं है, वहाँ पे अगर दवाई नहीं मिल रही तो बट ऑब्वियस है दोस्तों आपको दवाई तो ख़रीदेंगे ही। अब जहाँ से भी आप दवाई ख़रीदते हैं आपको सिर्फ़ और सिर्फ वहाँ का जो जो आपको कैश मेमो दिया गया, जो आपको जो है उसकी स्लिप दी गई है, वो आपको जो है दिखाना है इनवॉइस का, और उसके बेस पे जो है आपको पेमेंट मिलेगा। तो पूर्व सैनिकों के लिए दोस्तों ये भी एक अच्छा काम है जहाँ पे अब आपको जो है मेडिसिन ना होने के बावजूद आप कहीं से मेडिसिन लेके खा लें, लेकिन आपको रीइंबर्समेंट होगा। तो दोस्तों ऐसे कई सारे वेलफेयर कार्यक्रम जो है ECHS की तरफ चलाए जा रहे हैं। मोबाइल एप्लीकेशन में भी काफ़ी अपडेट हुआ है और अब आप मोबाइल एप्लीकेशन जो है उसको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो काम है उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये थे आज के इम्पॉर्टेंट अपडेट जहाँ पे CGDA का बड़ा इंपॉर्टेंट Circular है जिसके थ्रू जो है पेंशनर्स को भारी भारी जो है बेनिफिट मिलेगा। इसके साथ साथ दोस्तों जो है अगर वेलफेयर की बात करें तो केंद्रीय सैनिक बोर्ड के अलावा जो है प्राइवेट अभी कंपनीज़ भी जो है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी जो है पूर्व सैनिकों की हेल्प कर रही हैं। और इसके अलावा दोस्तों अगर हेल्थ की बात करें तो ECHS की अगर मेंबरशिप है तो ECHS जो है रेगुलरली जो है आपके जो आपको फैसिलिटी मिलने वाली है उसमें सुधार किया जा रहा है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.